Good morning all of you, welcome again in Hindi class. तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हिंदी में हमारा फोर्थ चैप्टर है जल बचाओ, यह हमने शुरू किया हुआ है। तो लेसन की रीडिंग हम कर चुके हैं और इसमें जो अभ्यास है रचनात्मक और सारांशात्मक प्रश्न, वह भी हम कर चुके हैं। आज हम करेंगे बेटा वर्णनात्मक प्रश्न, ठीक है। तो इसमें क भाग है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो इसमें प्रश्न एक है, जल नदियों से बहता हुआ कहाँ जाता है? तो कहाँ जाता है, हमने लेसन में पढ़ा था, ठीक है। तो कहाँ जाता है बेटा? जल नदियों से बहता हुआ समुद्र में मिल जाता है। जल हमारे किस किस काम आता है? तो किस किस काम आता है देख के बताइए आप, सोचिए क्या क्या यूज में लाते हो आप पानी को, क्या क्या काम करते हैं पानी से। तो जल हमारे नहाने के, कपड़े धोने के, खाना बनाने, पीने के लिए काम आता है। आगे है, जल हमें कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है, यानी कि जल को हम कहाँ कहाँ से ले सकते हैं, कहाँ कहाँ से हमें जल मिल सकता है। तो जल हमें नदियों से, झीलों से, तालाबों से, कुओं से, नलकूपों से और कहाँ से मिलता है बेटा? वर्षा से प्राप्त होता है। आगे है ख भाग, ख में है उच्च स्तरीय प्रश्न। तो इसमें प्रश्न एक है, जल बादल कैसे बन जाता है? तो मैंने आपको जल चक्र समझाया था, समझाया था ना। तो कैसे बनता है पानी, कैसे सॉरी कैसे बादल बन जाता है? तो जो तालाब या नदी में जो पानी होता है ना, तो जब सूर्य की गर्मी उसके ऊपर पड़ती है, सूर्य की किरणें पानी पर, तो क्या होता है, पानी भाप बनकर ऊपर उठ जाता है और वह बादल बन जाता है। तो जब सूर्य की गर्मी बढ़ जाती है तब जल भाप बनकर ऊपर उठ जाता है और बादल बन जाता है। प्रश्न दो है, जल को स्वच्छ रखने से क्या लाभ है? तो क्या लाभ होगा जल को अगर हम स्वच्छ रखेंगे, साफ सुथरा रखेंगे, तो जब हम स्वच्छ जल पिएंगे तो हम स्वस्थ और प्रसन्न रहेंगे, ठीक है। अगर हम स्वस्थ रहेंगे तो हम खुश रहेंगे, अगर हम बीमार रहेंगे तो हम खुश नहीं रहेंगे। और हम स्वस्थ कब रहेंगे? जब हम स्वच्छ जल पिएंगे। तो बच्चों, आपको ये जो दो भाग हैं क और ख, अपनी नोटबुक में लिखने हैं और साथ में आपको याद भी करने हैं। Thank you, have a nice day.